मैसूर राज महल में गुंज उखी शहनाई 40 साल बाद राज महल में सजा मर्ड़ वाड़ियार घरानी का राजकुमार डूंगरपुर घराने की राजकुमारी बंध गए विवाबंधन में मैसूर राज घराने में 40 साल बाद शादी की शहनाई कुंजी शादी मैसूर के वाडिया राजखराने के राजा यदुवीर कृष्णुदत चामराजा वाडिया और राजस्थान के डूंगरपुर की राजकुमारी त्रिशिगा विवाह बंधन में बन गए मैसूर के अतिहासिक अंबा विला पैलेस में ये शादी सारे रीती रिवाज के साथ हुई मैसूर राजखराने में 40 साल बाद ये शादी हो रही है शादी की रस में रविवार से यदवीर द्वारा राजगुरु की पढ़ पूजा रस के साथ शुरू की गई इस कैंड अव मैरेज वर दिस यानुटा फैमिली अस गट मैरेज़ इस अफर अलमस्ट फॉर्टी याइज पुराओं ये थानुटा की वीजए्टी की अवर्टी दिस ज वे जुजस के अविए तकार आव कर दोगू हर रादे भाद है जह एक्राव प्राविज कोब से वेता आव में ते रहा पुरू है कि अविंगय कर दो रादे चुछ तास्तरी शाल प्रभूस नोगा चाहिए and making the rituals pertaining to the wedding and ceremonies and we are extremely happy that it all went out well it's a joyous occasion for the family and after two years we had two senior members of the family passing away we went through a very bad phase things have changed now and we have a new member in the family we welcome her wholeheartedly and we are hopeful यदवीर बोश्टन में पढ़ी लिखे हैं और अभी केवल 24 बरस के हैं त्रिशिका राजस्थान के डूंगरपुर के राजा हर्श वर्धन सिंग और रानी महेश्री कुमारी की बेटी है त्रिशिका हाली में अमेरिका से लोटी हैं पिछले साल 28 मई को राजघराने की परंपरा के अनुसार युदवीर का राजघराने के मुख्या के तौर पर राज दिलक किया गया दशायरा पर्व के दौरान उन्हें राज दर्बार की राजगर्दी पर बैठाया गया था रायल वेडिंग में करीब एक हजार महमानों को आमंत्रित किया गया था आमंत्रितों में राजनेता, करनाटा के सियम सिध्धरमया और उनके कैबिनेट मंत्री, कई अधिकारी और देश के अलग अलग राजघरानों के सदस्य शामिल थे अबस्टेक एप सिर्फ एक पूर्श राई सु नियुष्यान आप्राजा यदिविर औरुट्ड्राज। राज़ औरुविर लिएगा आपकत्श। चेर वंचेकर देखितने कि लागती हैं इतुर अप्राजा धुम्चेजिए कास। चाथ इप्राजिए एक रटाभट्स्तम। and wish them all success and God bless and I also would commend Pramodhaji for having organized such a wonderful marriage with all the rituals in place and I must give it to the palace authorities for having done a wonderful job and I wish the palace all success and may all the troubles be over at the earliest. It was one of the most memorable event for me because I had not seen Chikandatta Wadiar's wedding so this is one of the rarest occasion for us coming all down from Bangalore and meeting all the rituals starting from the day one. It was a blessing for me and also to my family to come and see here and very well organized from the day one. New couples. Pani. New couples. All the best, all our wishes and our love towards them. शादी का रिसेप्शन 28 जून को मैसूर और दो जुलाई को बैंगलूर में दिया जाएगा. यदुवीर और त्रिशिका की सगाई यदुवीर के राजा बनने से काफी पहले हो चुकी थी. वाडियार राजपरिवार के आखरी वन्षट श्रीकान दत्ता नरसिम्हा राजा वाडियार थे. उनकी कोई संतान न होने की वज़े से उनकी विधवा पत्नी प्रमोदा देवी वाडियार ने पिछले साल फरवरी में यदुवीर गोपाल राज को आपचारिक रूप से गोद लिया. इसके बाद यदुवीर का नाम यदुवीर कृष्णिदत चाम राजा वाडियार रखा गया। यदुवीर ने अमेरिका की बोस्टन युनिवस्टी से एक्नॉमिक्स और इंग्लिश में बिये किया है। वो वाडियार राजगराने के आखरी महराजा। जैचाम राजेंद्र वाडियार की बेटी राजकुमारी गायत्री देवी के बेटे हैं। वाडियार वंश ने मैसूर में 1399 से 1947 तक शासन किया। वंश के आखरी महराजा जैचाम राजेंद्र वाडियार थे। उन्होंने 1940 से भारत की आजादी यानि 1947 तक मैसूर पर शासन किया। हाला कि 1950 तक वे महराजा बने रहे। उनके बाद उनके पुत्र श्रीकांत धत्ता नर्सिमह राजा को वाडियार राजगराने का मुखिया बनाये गया। मैसूर में हुई शाही शादी से जुड़े कुछ महत्पूर तत्व आपको बताना बेहत ज़रूरी है। राजस्थान के डुंगरपूर राजगराने की राजकुमारी त्रिशिका और मैसूर के 27 में राजा यदवीर वाडियार की शाही शादी की रस में पूरी हो गई। रविवार को वराह पूजा के बाद सुमवार सुबह पाणिग्रहन संसकार हुआ। आम तौर पर विवाह की प्रमुख रस में वदुपक्ष के यहां होती हैं। लेकिन इस शाही शादी के लिए वदुपक्ष को मैसूर बुलाया गया। और वहां राजगर परिवार के निवास अंबा विरास पैलेस में विवाह की रस में होई। लेकिन विवादी के लिवादी के रस में होई। The royal wedding today starts early morning, two days before puja. This royal wedding, this angalpam, all the Devadas attend Maharaja's marriage. That is very important. Sarva logega kalyana means world peace. Weight is very important. All of us very happy. After 40 years new Rajas marriage all of us very very happy. All the state representation. All the royal family India representation. All the Guru's representation. All the Veda Pandit representation. The only peace and love. there is a message, this Mysore Maharajah's message unity purity and dignity God bless you Vodhiyar nd... Vodhiyar and Pramavadhevi Maharani visit all the time in our Kerala ashram very close today morning give to Gūruvāyur Prasadam Gūruvāyur Šandl Gūruvāyur Šandl give to Mysore royal family in Kerala Gūruvāyur temple all the time दा रिसन तोडे मेरेज़ दे गुरुवायर पुजा रन्यू मैसूर संदल वरी इंपॉर संदल देली गुरुवायर तेंबल अरली मौनिंग 4.30 लोड कृष्णास अभिशेगम मैसूर संदल महाराजा दा रिसन तोडे अस्पिछिएस्टे गूटू संदल डूंगरपुर राज परिवार विवाह की प्रारंभिक रस्प पूरी कर मैसूर पहुच गया और वहीं विवाह की बाकी रस्में पूरी की गई इस शाही शादी की रस्में शनिवार से ही शुरू हो गई थी सुमवार को कल्यान मंडप में सुबा 9 बचकर 5 मिनट से 9 बचकर 35 मिनट तक करकात का लग्म और सवित्र महूर्त के साथ विवाह संपन हुआ जिस पैलस में विवाह हो रहा है वो परेटकों के आकरशना का केंद्र है लेकिन विवाह के कारण गुरुवार से ही यहां परेटकों के नियमित विजिट को बंद कर दिया गया मैसूर और ढूंगरपुर राजघरानी की शाही शादी का जशन चार दिन तक चलेगा सुबा विवाह की सबी रस्मों में पारिवारिक 550 महमानों को आमंत्रित किया गया इसी दिन शाम को रिसेप्चन मैसूर पलेस के दरबार में हॉल में रखा गया है रिसेप्चन में 2000 महमान आएंगे इसके बाद 2 जुलाई को बैंगलूर पैलेस में एक और रिसेप्चन रखा गया है यदुवीर वाडियार की मा प्रमोधा देवी ने राष्ट्रपती प्रलब मुखरजी और प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी को व्यक्तिगात रूप से विवाह में शामिल होने का निमंत्रन दिया था इस विवाह में देश के विविन शाही परिवारों के साथ ही फ्रांस, जर्मनी, सुर्जरलेंड और सयुक्त राज अमेरिका से भी महमान आए हैं मैसूर के महराजा यदवीर कृष्णदत्त चामराज वाडिया, राजस्थान के डुंगरपुर की राजकुमारी, त्रशिका कुमारी सिंग के साथ परिणे सूत्र में बद गए देश-विदेश के कई राज घराने इस शाही शादी में शामिल हुए करीब 40 साल बार मैसूर के राज महल में शादी की शहनाई वजी इससे पहले अंबा विलास राज महल में दिवंगत महराज श्रीकांत दत नर्सिम्हा राज वाडियार ने 1976 में प्रमोदा देवी से शादी की थी इसलिए राज प्रमोदा देवी ने अपने पती की बड़ी बहन के बेटे यदुवीर को गोद लिया और वाडियार राज घराने का वारिज बना दिया मैसूर के महराजा यदवीर किश्नदत चामराज वाडिया सोंबार को राजस्थान के डूंगरपूर की राजकुमारी तिर्शिका कुमारी सिंग के साथ पढ़ने सूत्र में बद गए देश विदेश के कई राज घरा ने इस शाही शादी में शामिल हुए मैसूर राज घराने को लेकर मान्यता है कि 1612 में डक्षन के सबसे शक्तिशाली विजयनगर सामराज के पतन के बाद वाडियार राजा के आदेश पर विजयनगर की अकूत धन संपत्ते लूट ली गई थी उस समय विजयनगर की तकालिन महरानी अलमे लम्मा हार के बाद एकांत वास में थी लेकिन उनके पास काफी सोने, चानी और हीरे जवाहरात थे वाडियार ने महरानी के पास दूद भेजा और उनके गहने अब वाडियार सामराज की शाही संपत्त का हिस्सा है इसलिए उन्हें दे दे अलमे लम्मा ने जब गहने देने से इंकार किया तो शाही फौज ने जबरदस्ती खजाने पर कबजा करने की कोशिश की इससे दुखी होकर महरानी अलमे लम्मा ने कथित तौर पर शाब दिया कि जिस तरह तुम लोगों ने मेरा घर उजाड़ा है उसी तरह तुम्हारा देश वीरान हो जाए इस वंच के राजा रानी की गोट हमेशा सूनी रहे इसके बाद अलमिल्ला ने कावेरी नदी में च्छालांग लगा दी जब राजा को ये पता चला तो हो काफी दुखी हुए लेकिन आप कुछ नहीं हो सकता था तब से लेका लगभग चार सो सालों से वाडियार राजवंच में किसी भी राजा को संतान के तोर पर पुत्र नहीं हुआ हाला कि इस राजमहल से अठारवे सदी में टीपु सुल्तान और उनके पिता हैदर अली ने वाडियार की राजगदी संभाली लेकिन उन दोनों को पुत्र हुए आखिरकार अब मैसूर को अपनी नई महरानी मिल चुकी है और इसी किस्ता आशा की जा रही है कि मैसूर राजगरानी का नया चोड़ा नकेवल राजगरानी की सभी जिम्मेदारियों को विधिपूर्वक निभाएगा साथ ही राजगरानी को इस शाप से मुक्ती भी दिलाएगा